असलाम अलेकूम उमीद है आप लोग हैरिया से होंगे आज मैं आप लोगों को चिकन करेले बनाना से कहूंगे करेले जिसके बहुत से फायदे हैं ये शुगर के पेशन्स के लिए अच्छे होते हैं स्किन के लिए अच्छे होते हैं कॉलेस्टरॉल के लिए अच्छे होते हैं वेट लॉस के लिए अच्छे होते हैं इसके बहुत से हेल्थ पेनिफिट्स हैं इसको जरूर अपनी डाइट Q3, घब 1 दर्मयानए साइज का प्यास एक लचनı में अच्ही तरह से चॉप कर लिया था 1 प्याली बोनलेस्ट छेकन 30 कrias करना equity respect निच्वान दोनों को बनाने का लिएग यह इए दो टमाटर, वन फूर कप ऑईल, आदा चमच लाल मिर्च और थोड़ी सी हल्दी, आदा चमच गरम मसाला, एक चमच नमक, एक चमच अतरक और एक दो हरी मिर्चे और करेले फ्राई करने के लिए मैंने लिया हैं अदा किलो करेले हैं वन फूर कप आउयल और एक धर्मियाने साइज की प्यास एक फ्राई पैन में करेले ताल ले आउयल और प्यास और इसको हलकी आप पे फ्राई होने के लिए रख दें करेलो को मैंने काट के एक गेंटे के लिए नमक उनको लगा के रखा था उसके बाद मैंने इनको अच्छी तरह धो लिया था अब इसको फ्राई होने के लिए रख देते हैं स्लो आप पे जब तक हमारे करेले फ्राई हो रहे हैं तो हम लोग चिकन का सॉलन बना लेते हैं वन फूक अप ओयल में डाला है और लसन और प्याज इसको हलका ब्राउन करने अब इसके अंदर हम चिकन एट कर देंगे चिकन को अच्छी तरह इसमें फ्राई करें पांच मिनिट के लिए पांच मिनिट हो गए अब इसके अंदर हम वन फूक पानी अद्रक हरी मिर्चे नमाक टमाटर और नाल मिर्च और हल्दी ताल देंगे और इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह और इसको भूनेंगे अब इसको ढखके रग दें हलकी आग पर जब तक के ये पानी खतम ना हो जाए करेलो को भी साथ साथ देखते जाएं हलाते जाएं इनको अभी और ब्राउन करेंगे इनको इसके नीचे अब आग बन कर दें इससे जादा मत फ्राई करिएगा पानी ड्राय हो गया है अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ताकि चिकन थोड़ा सा और गल जाए और इसको अग पर रख दें चिकन कल गया है अब इसके अंदर करेले दाल देंगे क्वास याँ कमा पाल अज़ा है उसे हम दीच नहीं इसमें आइट करेंगे गरम मसाला और थोड़ा सा धनिया अब इसको डिशाट कर लेता है बदासा धनिया बदासा धनिया चिकन करेले रेडी है उमीद है कि आप लोगों कोई रेसिपी अच्छी लगी होगी मतन के साथ अगर आप करेले बनाएंगे तो उसकी रेसिपी थोड़ी सी डिफरेंट होगी इंशालला मैं वो भी बना के आपको दिखाऊंगी तो तब तक के लिए आला हाफिज